सिटी पैलेस एक महल परसर है ये गुलावी सहर जैपुर की बीच में इस्थित है इस खुबसूरत परसर में कई इमारतें विसाल आंगन और आकर्षक बाग हैं जो इसके राजिसी इतिहास की निसानी हैं इस परसर में चंदर महल और मुवारक महल जैसे महतुकून भवन भी ह पिछले जमाने की कीमिती सामान को यां सरचित किया गया है इसके महल के छोटे से भाग को संग्रालाय और आर्ट गैलरी में तबदील किया गया है सिटी प्रलिस में कचवाराजपूद बंच के जैपूर के महाराज का सिंहासन है आमेर पर राज करने वाले महाराज साबाई जैसिंग दितिए ने इस महल परसर के निर्माण की सुरवात करवाई थी ये परसर कई एकड़ों में फैला है उन्होंने पहले इस परसर की बहारी दीवार की निर्माड का आदेश दिया था इस भब महल को मुगल, सिल्प, सास्त्र और यूरूपीय सैली की बास्तुकला की मेल से बनाया गया है इस महल के हर कौने में आप रंग, डिजाइन, कला और संसकती का सही मेल देख सकते हैं इस परसर की सबसे बड़ी विशेशता इसके भब रूप से सजाए गए दरवाजे हैं इस परसर में गुषने की तीन मुख प्रिवेश द्वार हैं, जो बीरेंद, पोल, उदैपोल और त्रपोलिया गेट हैं दर्सकों के लिए प्रिवेश उदैपोल और बीरेंद, पोल से होता है, जब कि साही परवार के सदस त्रपोलिया गेट का इस्तमाल करते हैं यहां चार दौआर हैं, पुवत्तर मोर गेट, मोर की रंगीन डिजाइन वाले ये, गेट सरद रितु का पतीग हैं, और भगवान विष्णू को समर्पित हैं दच्छिर पश्चिम गेट इस गेट पर बनी फूलों की डिजाइन गर्मी के मौसम का पतीक है और भगवान सिप पारवत्य को समर्पित है। उत्तर पश्चिम हरा दर्वाजा इसे लहरिया भी कहा जाता है ये हरे रंग का दर्वाजा बसंद के मौसम का पतीक है और भगवान गड़ेश को समर्पित है गुलाव गेट इस दर्वाजे पर खूब सूरत फूल उकेरे गई हैं ये रंगीन गेट ठंड के मौसम का पतीक है और इसे देवी को समर्पित किया गया है सिटी पैलिस को सप्ता में किसी भी दिन सुबे 10 वजे से साम 5 वे तक देखा जा सकता है सिर्फ राजपत्रित अपकास को छोड़कर